तरल पदार्थ लिक्विड का आयतन वॉल्यूम मापने के पात्र। आज हम सीखेंगे कि कैसे हम मानक इकाइयों स्टैंडर्ड यूनिट्स वाले पात्रों की मदद से तरल पदार्थों का आयतन वॉल्यूम माप सकते हैं। तुम सब इतने परेशान क्यों लग रहे हो?
हाथी को उसकी मम्मी ने दो लीटर दूध लाने के लिए कहा, लेकिन हाथी दूध का बर्तन लाना ही भूल गया। अब हम सब हाथी की मदद करने के लिए एक उचित बर्तन ढूंढ रहे हैं। क्या आप हमारी मदद कर सकते हैं?
मैं तुम्हारी मदद ज़रूर करूँगा, लेकिन पहले मेरे कुछ सवालों के जवाब दो।
जी श्रीमान।
अच्छा, जरा देखकर बताओ कि सामने वाली दुकान में ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो बोतल में मिलती हैं?
शहद की बोतल।
कोल्ड ड्रिंक की बोतल।
तेल की बोतल।
शैम्पू की बोतल।
शाबाश! क्या तुम सब इन तरल पदार्थों को उनकी सही मात्रा से मेल कर सकते हो?
शहद की बोतल 500 मिलीलीटर की है।
कोल्ड ड्रिंक की बोतल 200 मिलीलीटर की है।
तेल की बोतल पाँच लीटर की है।
शैम्पू की बोतल एक लीटर की है।
बिल्कुल सही। तो हमने देखा कि जिस तरल पदार्थ की मात्रा अधिक है, उसके लिए हम एल यूनिट यानी लीटर और बड़े पात्रों का इस्तेमाल करते हैं, और जिस तरल पदार्थ की मात्रा कम है, उसके लिए हम एमएल यूनिट यानी मिलीलीटर और छोटे पात्रों का इस्तेमाल करते हैं।
अच्छा, तो हमें एक बड़ा पात्र चाहिए जिसमें हाथी दो लीटर दूध ला सके।
तुम एकदम ठीक समझे।
क्या आप हमें थोड़ा और विस्तार से समझाएँगे?
जरूर, इस उदाहरण को देखो। चंदू भैया, आज कितना दूध चाहिए आपको? मुझे आज साढ़े चार लीटर दूध देना।
भोलू, देखो, दूध वाले भैया के पास चार पात्र हैं। सबसे बड़ा एक लीटर का है, फिर 500 मिलीलीटर का है 250 मिलीलीटर का है और सबसे छोटा 100 मिलीलीटर का है।
भैया, आप इनमें से किन पात्रों का इस्तेमाल करके साढ़े चार लीटर दूध दोगे?
मैं चार बार एक लीटर के पात्र से चार लीटर दूध मापूँगा और एक बार 500 मिलीलीटर के पात्र से आधा लीटर दूध मापूँगा।
मैं एक और तरीका बताऊँ? चार बार एक लीटर के पात्र से चार लीटर दूध और दो बार 250 मिलीलीटर के पात्र से 500 मिलीलीटर यानी आधा लीटर दूध भी माप सकते हैं।
हाँ, यह भी कर सकते हैं।
पिंकी, बेटा दूध लेने के लिए एक बर्तन ले आओ।
भोलू, इनमें से कौन सा बर्तन दूध लेने के लिए उचित रहेगा?
मुझे लगता है कि इस जग में सारा दूध आ जाएगा।
इस जग में साढ़े चार लीटर दूध नहीं आएगा, इसमें सिर्फ़ दो लीटर दूध आएगा। हमें एक छोटे पतीले का इस्तेमाल करना चाहिए। पापा, क्या यह बर्तन दूध लेने के लिए पर्याप्त है?
पिंकी, यह बर्तन तो छोटा पड़ेगा, इसमें सिर्फ़ चार लीटर दूध आएगा। इससे बड़ा बर्तन ले आओ।
भोलू, इस पतीले में भी दूध नहीं आएगा।
तो तुम यह बड़ा पतीला ले जाओ।
हाँ, यह ठीक रहेगा। क्या यह पतीला उचित है?
हाँ बिटिया, इस पतीले में साढ़े चार लीटर दूध आएगा। लाओ, इसमें दूध भर देता हूँ।
पापा, आपने चाय बनाने के लिए कितना दूध इस्तेमाल किया?
बेटा, मैंने एक लीटर दूध लिया है। अच्छा, अब बताओ, अगर मैंने साढ़े चार लीटर से एक लीटर दूध लिया तो कितना दूध बचा?
एक लीटर निकालने के बाद साढ़े तीन लीटर दूध बचा।
शाबाश पिंकी, जरा चाय के लिए गिलास ले आना।
ज़रूर पापा। ये लीजिए चाय के ग्लास।
अगर हर गिलास में 200 मिलीलीटर चाय आती है तो बताओ 10 गिलास मिला के मैंने कितनी चाय बनाई?
दो सौ गुना दस
2000 मिलीलीटर।
मतलब दो लीटर।
तुम दोनों एकदम सही हो।
पापा, अब तक कितनी चाय बिकी है?
मैंने अब तक सात गिलास बेची हैं।
सात ग्लास मतलब? भोलू, हमारी कितनी चाय बिकी?
हम्म, अगर एक गिलास में 200 मिलीलीटर चाय है तो सात गिलास में सात गुना दो सौ यानी 1400 मिलीलीटर चाय है। इसलिए 1400 मिलीलीटर यानी एक लीटर और 400 मिलीलीटर चाय बिकी।
तुमने बिल्कुल ठीक कहा। और अब बताओ कितनी चाय बाकी है?
यह तो आसान है। अगर दो लीटर या 2000 मिलीलीटर से 1400 मिलीलीटर चाय घटाएँ तो 600 मिलीलीटर चाय बचती है।
तो इस उदाहरण से हमने क्या सीखा?
हमने सीखा कि कैसे हम मानक इकाइयों स्टैंडर्ड यूनिट्स वाले पात्रों की मदद से तरल पदार्थों का आयतन या वॉल्यूम माप सकते हैं। अब हम हाथी की मदद कर सकते हैं।
हाँ, अब मैं दूध लेने के लिए एक पतीला लाता हूँ।
यह तुमने उचित निर्णय लिया। आज हमने सीखा कि कैसे हम मानक इकाइयों स्टैंडर्ड यूनिट्स वाले पात्रों की मदद से तरल पदार्थों का आयतन वॉल्यूम माप सकते हैं।